चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा, गणित और कंप्यूटर विज्ञान के छात्रों की एक कक्षा में 12 छात्रों ने गणित लिया है, उनमें से आठ छात्रों ने गणित लिया है किंतु कंप्यूटर विज्ञान नहीं लिया है। तो चलिए आइए सॉल्व करते हैं। एग्जामिनर ने कहा 25 स्टूडेंट्स हैं, ये 25 स्टूडेंट्स हैं, उसमें से जो मैथ लिया वो मैथ लिया आपका 12 ने, 12 स्टूडेंट थे। तो इसका मतलब जो बचा हुआ पार्ट होगा वो साइंस का होगा, यानी तेरह स्टूडेंट ने साइंस लिया होगा। बट कह रहा है कि उनमें से आठ छात्रों ने गणित लिया किंतु Computer Science नहीं लिया। तो इसका मतलब इस बारह स्टूडेंट जो ऐसे हैं जिन्होंने Mathematics लिया, उसमें से आठ स्टूडेंट ऐसे हैं जिसके पास केवल Mathematics Mathematics थी। तो ये जो रिमेनिंग चार स्टूडेंट बचेंगे वो ऐसे बचेंगे जिनके पास साइंस भी थी और जिनके पास मैथ्स भी थी। और एग्जामिनर ने मुझसे पूछा है गणित और कंप्यूटर विषय लेने वाले छात्रों की संख्या कितनी है, वो चार होगी, यानी कि ऑप्शन डी होगी। अगर इसे वेन डायग्राम से समझना है तो इस तरह से समझ सकते हैं कि आप इस तरह से डायग्राम बनाइए। ये एक डायग्राम मैथ का और दूसरा साइंस का, ये आपका मैथ्स हो गया और ये आपका साइंस हो गया। टोटल स्टूडेंट कितने, पच्चीस हैं। तो पच्चीस मेरे पास बारह प्लस का तेरह इस गलटू में ये पच्चीस हो जाएगा। तेरह तो मेरे साइंस वाले, साइंस वाले यहाँ फिक्स हो गए। अब बारह मेरे पास क्या है, मैथ वाले, और मैथ में जो आठ छात्र हैं वो ओनली क्या है, केवल Mathematics है। तो भाई इसमें साइंस वाले नहीं चाहिए, आठ जो आएँगे वो Mathematics वाले आएँगे, सिर्फ ओनली केवल Mathematics है। तो इसमें से अगर आप चार सॉरी आठ माइनस करेंगे तो कितना आएगा, चार। तो चार स्टूडेंट ऐसे होंगे जो कि साइंस भी लेंगे और मैथ भी लेंगे, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।